Hello student, today I shall teach you chapter number five computer maintenance. इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि कंप्यूटर का रखरखाव हम कैसे करेंगे। Introduction. Computer system requirement maintenance so that the system work efficiently. Poor maintenance may lead to system failure. Computer system को रख रखाव की आवश्यकता होती है ताकि कंप्यूटर सिस्टम कुशलता से काम करे। खराब खराब रख रखाव सिस्टम विफल का कारण बन सकता है। मतलब अगर हम कंप्यूटर के देख रेख ठीक से नहीं करेंगे तो हमारा कंप्यूटर जो है ख़राब हो जाएगा, वो काम नहीं करेगा। Important and need of care and maintenance of computer. Regular care and maintenance may help you direct any issue at an early stage and keep it functioning well. Computer की देखभाल और रखरखाव का महत्व का महत्व और आवश्यकता। नियमित देखभाल और रखरखाव आपको प्रारंभिक अवस्था में किसी भी मुद्दे का पता लगाने और इसे अच्छी तरह से काम करने में मदद कर सकता है। इसका फर्स्ट पॉइंट है regular maintenance of the system include installing updates, security, taking backups, scan etc. System के नियमित रखरखाव में अपडेट, सुरक्षा, बैकअप, स्कैन आदि शामिल हैं। सेकंड है both internal and external parts of the computer system should be taken care of. Computer system के आंतरिक और बाहरी दोनों भाग भागों का ध्यान रखना चाहिए। मतलब कंप्यूटर के अंदर के पार्ट्स और उसके बाहर के पार्ट्स की देखभाल करनी चाहिए, उनका ध्यान रखना चाहिए। थर्ड है keep the computer dust free. अपने कंप्यूटर को जो है धूल से मुक्त रखें, मतलब उस पर कोई भी धूल वगैरह नहीं जमनी चाहिए। फोर है do not eat or drink while working on the computer. Food or drink may spill on the system. Computer पर काम करते समय खाना या पीना ना खाएं। सिस्टम पर खाना या पीना छलक सकता है। मतलब जब हम कंप्यूटर पर काम करते हैं तो हमें उसके आसपास बैठकर कुछ भी खाना नहीं चाहिए और ना ही कुछ पीना चाहिए। फिफ्थ है to keep the keyboard clean, make sure your hand are clean before using it.
कीबोर्ड को साफ रखने के लिए सुनिश्चित करें कि उपयोग करने से पहले आपके हाथ साफ हों। मतलब जब भी हम कीबोर्ड को टच करें उससे पहले हमारे हाथ बिल्कुल क्लीन होने चाहिए, उसमें कोई भी गंदगी नहीं लगी होनी चाहिए। सिक्स है, cats and DVDs should be handled carefully so that they do not get any scratch. CD और डीवीडीज़ को सावधानी से संभाल, संभाला जाना चाहिए ताकि वे ऐसे, ताकि उसमें कोई स्क्रैचेस ना हो। सेवेंथ है, keep keyboard covered when not in use. जब कीबोर्ड का कुछ यूज़ ना हो रहा हो तो उसको कवर कर देना चाहिए, ढक कर रखना चाहिए। स्टूडेंट, I hope आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। चैप्टर फाइव में आपका इतना ही है। एक बार इसको हम फिर से रिवाइज़ करेंगे। इस चैप्टर में दे रखा है कि हम कंप्यूटर को कैसे मेंटेन करके रखेंगे, उसका रखरखाव हम कैसे करेंगे। तो इसमें पहला था हमारा, इसमें दे रखा था कि हमें कंप्यूटर की देखभाल और रखरखाव किस तरह से रखने चाहिए, इस चैप्टर में हमने पढ़े। इसमें है कंप्यूटर को हमें नियमित रूप से साफ़ करना, करके रखना चाहिए। कंप्यूटर पर जब भी हम काम करें उसके पास आसपास बैठकर हमें कभी भी कुछ ना तो खाना चाहिए और ना ही कभी कुछ पीना चाहिए। जब कंप्यूटर का यूज़ ना हो रहा हो तब हमें सिस्टम को ढक कर रखना चाहिए। कीबोर्ड पर कोई भी काम करने से पहले हमें अपने हाथों को अच्छे से साफ़ करना चाहिए और कीबोर्ड को भी साफ़ रखना चाहिए, जिससे हमारे हाथों की गंदगी जो है कीबोर्ड पर ना लगे। कीबोर्ड में डस्ट या गंदगी लगने से क्या होता है, उसकी कीबोर्ड की कीज़ ख़राब हो जाती हैं और वो काम करना बंद करने लगती हैं, वो जो है बहुत ही हार्ड हो जाती हैं, दबाने में हमें उन्हें प्रॉब्लम होती है। हमें सीडीज़ और डीवीडीज़ को हमेशा उसके कवर में रखना चाहिए ताकि उसमें स्क्रैचेस ना लग सकें। अगर सीडी या डीवीडीज़ में स्क्रैचेस आ जाते हैं, निशान हो जाते हैं, तो वो ठीक से काम करती नहीं है और हमारी जो है पिक्चर जो है अटक अटक कर चलती है। हमें अपने कंप्यूटर सिस्टम को, उसके सारे पार्ट्स को जब वो यूज़ ना हो रहे हों तो उनको ढक कर रखना चाहिए। Thank you.